सब्सक्राब कीजिए इन्फराटेक यूट्यूब चैनल को बिल्कुल फिरी और बेल आइकन दबाईए हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू इन्फराटेक यूट्यूब चैनल, इन्फराटेक यूट्यूब चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है, तो चलिए सुरू करते हैं इस वीडियो को, लेट्स गेट स्टार्ड़ेड इस वीडियो में हम आपको बताने वाली हैं, लेट्स अपना लेटेस्ट स्मार्टफॉन चैनीज मार्केट में लाउंच कर दिया है, उस स्मार्टफॉन का नाम है लेनोवो के 320 T, इस स्मार्टफॉन की सबसे एहम खासियत, इसमें टू रियर कैमरे और फुल स्क्रीन डिस्प्ले दी गई है कमपनी ने इस स्मार्टफॉन को चाइना की सर्टिविकेशन साइट टीना पर लिस्ट कर दिया है अब कमपनी ने चाइना में ओफिसियल तौप लेनोवो के 320 T स्मार्टफॉन को लांच कर दिया है लेनोवो के 320 T स्मार्टफॉन की प्राइस 999 चीनी वान यानि करीब 9,900 एंडियन रुपीज है और इस स्मार्टफॉन को अभी चाइना में JD.com पर प्री बुकिंग के लिए अविलेविल कराया गया है और इसकी सेल चाइना में 4 जैनवरी से स्टार्ट होगी लेनोवो का यह स्मार्टफॉन ब्लेक कलव वेरियंट में मिलेगा लेनोवो के इस स्मार्टफॉन की खासिया जो हमने आपको पहले ही बता दी कि इसमें दो रियर कैमरे और फुल स्क्रीन डिस्प्ले यानि 18 रेशियो 9 एस्पेक्ट रेशियो वाले डिस्प्ले दी गई है अब बात करते हैं इस स्मार्टफॉन के स्पेसिफिकेशन की प्रेंड दी गई है इसके साथ इस फॉन में 1.3 GHz क्वार्ट को प्रोसेसर दिया गया है इसके अलाबा इस फॉन में 2GB RAM दी गई है और 16GB इंटरनल स्टूरेज दी गई है जिसे Micro SD Card के जरीए 128GB तक Expand किया जा सकता है यह स्मार्टफॉन Dual SIM सप्पोर्ट करता है अब बात करते हैं इसे स्मार्टफॉन के Camera Features की तो Lenovo K320T में एक Dual Camera Setup है जो Aperture F2.0 और LED Flash के साथ 8MP और 2MP से लेस है वहीं फ्रंट में फ्रंट में Selfie और Video Chatting के लिए Aperture F2.2 के साथ 8MP का Front Facing Camera भी दिया गया है इस फ्रंट में रियर पर एक Fingerprint Sensor भी है फ्रंट का रियर प्लास्टिक का बना हुआ है Lenovo का यह स्मार्टफॉन Android SIM.1.1 Nougat Based है इस फ्रंट में बैटरी 3000mAh की दी गई है Connectivity Features की बात करें इस फ्रंट में तो 4G World Tee का Support दिया गया है इसके साथ ही Bluetooth, Wi-Fi, GPS, AGPS, 3.5mm Headphone Jack और Micro USB Port जैसे Features दिये गई है फ्रंट का Weight 153.8 Gram है इसके अलावा इस फ्रंट में Gravity, Sensor, Distance Sensor, Light Sensor जैसे Sensor भी दिये गई है फिलाल ये phone अभी चाइना में लॉंच हुआ है Price Range सही रखी गई है Phone भी सही है Features के हिसाब से तो फिलाल इस वीडियो में अतना ही उम्मीद करते हैं आपको इस वीडियो समझ में आ गया होगा अगर फ्यूचर में आप इसी टाइप की और टैक वीडियो दिकना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चेनल को सब्सक्राइब कीजिए और जुड़े रहे हैं हमारे चैनल के साथ और अगर आपको इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर केजिए और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल ना भूले क्योंकि हम आपके लिए इसी टाइप की और इससे ज़्यादा इंट्रेस्टेड डेली वीडियो लेकर आते रहते हैं तो थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो थैंक्स